हाय फ्रेंड्स, मैं रितु नागपाल। देखिए आपके लिए जो है एक और डिज़ाइन लेकर आई हूँ। ये देखेंगे जेंट्स स्वेटर पे बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन लगेगा। बेड शीट्स और जेंट्स स्वेटर पे बहुत सुंदर डिज़ाइन लगेगा। ये देखिएगा इस तरीके से हार्डली दस दस स्टिचेस, टेन टेन स्टिचेस के मल्टीपल में ये डिज़ाइन है। मैंने फाइव प्लाई की वूल ली है और नौ नंबर से आपको इसे बताने जा रही हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे बनेगा ये। चलिए एक और डिज़ाइन आपके लिए लेकर आई हूँ। हार्डली दस फंदों का डिज़ाइन है, पाँच प्लाई की वूल ली है और नौ नंबर से आपको जो है बताने जा रही हूँ। अब देखिएगा करना किस तरीके से है। पहला फंदा उतारने के बाद हम चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। अब जो ये दो फंदे हैं इन्हें हमने ट्विस्ट करना है, तो दूसरा वाला फंदा हम फ्रंट से पहले बनाएंगे ऐसे, और ये वाला फंदा हम बाद में बनाएंगे। तो आपने इन दोनों फंदों को ट्विस्ट कर लिया। अब यहाँ से चार फंदे आपने सीधे बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार। तो देखिए ये चार और चार आठ और दो दस फंदों का डिज़ाइन है जो आपको रिपीट करते हुए जाना है। अब यहाँ से रिपीटेशन होगी, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। इन दोनों को आपने ट्विस्ट करना है, तो सेकंड वाले फंदे को आपने पहले ऐसे बनाना है, फिर फर्स्ट वाले फंदे को बनाना है और फिर चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, और ये हमारा लास्ट का फंदा। अब देखिए उल्टी लाइन में क्या करना है। ये पहला उतारने के बाद चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। अब जो ये दो फंदे हमने ट्विस्ट किए थे उन्हें बिना बुने हुए उतारेंगे ऐसे। फिर ये बीच के फंदे आठ होंगे, इन्हें उल्टा बनाएंगे आप। एंड अगेन ये दो फंदे जो ट्विस्ट हुए थे बिना बुने हुए उतारेंगे और ये हमारे उल्टे बनेंगे। चार और एक लास्ट का फंदा होगा, पाँच। आ जाइए सीधी लाइन पे, ये देखिए। अब पहला उतारने के बाद तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन। अब जो ये चौथा फंदा है ये अंदर जाएगा और यहाँ से एक फंदा बाहर की तरफ आएगा, तो धागा यहीं रहने दिया। इस वाले फंदे को पहले बनाया आपने और फिर इसे बनाया। अब ये वाला फंदा अंदर आएगा और ये ऊपर से बाहर जाएगा, तो बैक साइड से आपने सेकंड वाला फंदा पहले बनाया ऐसे और फिर ये बनाया। अब सेंटर के छह फंदे सीधे होंगे।
फिर यहाँ पे वही करना है, ये वाला फंदा आपने पहले फ्रंट से बनाना है जो हमने ट्विस्ट किया था, बिना बुने हुए उतारा था, फिर ये वाला। अब बैक से ये वाला फंदा पहले बनाना है और फिर ये। अब ये तीन फंदे आपके सीधे और यह लास्ट का फंदा। बैक साइड में हमने जो हमने ट्विस्ट फंदा किया है सिर्फ उसे हमें नहीं बनाना है, बाकी को बनाना है। अब पहला उतारेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। अब ये देखिए ये वाला फंदा ट्विस्ट किया है तो इसे आपने ऐसे उतारना है बिना बुने हुए। अब सेंटर के दो फंदे उल्टे, फिर इसे उतारेंगे। अब फिर ये छह फंदे उल्टे, ये उतरेगा, दो फंदे उल्टे सेंटर के, ये उतरेगा। अब ये लास्ट के तीन फंदे और फिर एक फंदा एक्स्ट्रा, ये देखेगा। आ जाइए सीधी लाइन पे, ये उतार के अब दो फंदे आपके सीधे बनेंगे, फिर से ये अंदर जाएगा और ये बाहर आएगा, तो आपने दूसरा वाला फंदा फ्रंट से पहले बनाना है, फिर ये बनाना है। अब ये सेंटर के दो फंदे आप सीधे बनाएंगे। अब फिर से ये इधर जाएगा और वो बैक से अंदर आएगा, तो आपने बैक से उसे ऐसे पकड़ना है इस तरीके से, फिर इसे बनाना है। अब ये चार फंदे होंगे, एक दो तीन चार। फिर वही ट्विस्ट करना है, यहाँ से आपकी रिपीटिशन है तो ये ट्विस्ट फिर से वैसे ही करना है आपने जैसे कर रहे थे, ये अगेन ये ऐसे। अब यहाँ पे दो फंदे हैं लास्ट में और सिंगल फंदा लास्ट का एक है, ये देखेंगे। आ जाइए उल्टी लाइन पे, पहला उतारा, दो फंदे उल्टे बनाए और ये वाला फंदा बिना बुने हुए उतारा, फिर सेंटर के चार फंदे आपने उल्टे बनाए, अगेन ये फंदा उतारा, फिर चार फंदे उल्टे बनाए, ये उतारा, फिर चार फंदे उल्टे बनाए, ये उतारा, अब ये दो फंदे उल्टे और ये लास्ट का फंदा। आगे फिर से सीधी लाइन पे पहला फंदा उतारा, एक फंदा बनाया। अब फिर से ये बाहर करना है तो सेकंड वाला फंदा हम पहले बनाएंगे, फिर ये वाला बनाएंगे, ये देखिए। अब सेंटर के चार फंदे आप सीधे बनाएंगे, ये वाला बाहर करना है और इसे ऐसे करके बैक से बनाना है सेकंड वाले को, फिर इसे बनाना है, फिर एक फंदा सीधा, ये देखेंगे। अब यही रिपीटिशन है, एक सीधा, फिर ये बाहर आएगा ऐसे, इसे बनाएंगे, सेंटर के चार फंदे आपके सीधे बनेंगे, फिर बैक से सेकंड वाला बनेगा और फिर ये यहाँ पे एक फंदा।
उल्टी लाइन जैसे बताइए आपको उसी तरीके से करेंगे। अब आपका पहला फंदा उतरेगा, ये एक बनेगा और ये उतरेगा। फिर सेंटर में चार फंदे होंगे आपके, इसके छः फंदे होंगे रादर, दो दो चार पाँच और ये छः, ये उतरेगा, फिर ये दो फंदे होंगे, फिर ये उतरेगा, फिर ये छः फंदे होंगे, फिर ये उतरेगा और फिर ये दो फंदे होंगे। आ जाइए, अभी ऐसे हुआ है, देखेंगे आप, ये देखिए। अब ये उतरेगा और फिर ये वाला सेकंड वाला पहले बनेगा और फिर ये बनेगा। अब सेंटर में आपके पास छः फंदे हैं, वो आप सीधे बनाइएगा। फिर बैक से आपने ये वाला फंदा भी अंदर करना है और इसे भी करना है, ये देखिए। फिर फ्रंट से आपने यहाँ से स्टार्टिंग है ये और फिर ये, फिर छः फंदे आपने सीधे, अगेन बैक से ये वाला सेकंड वाला फंदा पहले बनेगा, फिर ये बनेगा, फिर ये फंदा सीधा, ये देखिए। अब उल्टी लाइन वही, ये फंदा उतरेगा, ये भी उतरेगा क्योंकि ये हमारा वो है, ये सारे उल्टे बनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। फिर ये दो फंदे बिना बुने हुए उतरेंगे, फिर ये बनेंगे आठ फंदे उल्टे, ये फंदा बिना बुने हुए उतरेगा और ये फंदा लास्ट का। ये अब देखिए ऐसे आया है अभी आपका। अब करना क्या है, अब इसे वैसे तो ट्विस्ट करना था, तो अब लास्ट है यहाँ पे तो हम ट्विस्ट कर नहीं सकते हैं, तो इसे तो हम ऐसे ही छोड़ेंगे। आप ये देखेंगे कैसे, ये उतारा और इसे आप सीधा ही बुनेंगे क्योंकि इसे हम यहाँ पे कोई है नहीं तो ट्विस्ट नहीं कर सकते। तो इन फंदों को आप आठ फंदों को सीधा बुनेंगे। अब जो ये दो सेंटर के हैं ये हमें ट्विस्ट करना है, जितनी बार भी ये ऐसे आएंगे वो हमें ट्विस्ट करना है। जिस तरीके से यहाँ किया था वैसे ही करना है। तो ये वाला सेकंड वाला फंदा आप फ्रंट से ऐसे पहले बनाएंगे इस तरीके से और फिर ये वाला बनाएंगे, तो ये ट्विस्ट हो गया। अब ये फंदे सीधे जहाँ जहाँ पे इस तरीके से आएंगे वहाँ वहाँ पे आपने ट्विस्ट करना है। मैं छोटे में बता रही हूँ, बड़े में आपके फंदे ज़्यादा आएंगे। और ये सारे फंदे ऐसे बनेंगे और उसके बाद आपने उल्टी लाइन में यही दो फंदे जो है उतारने हैं बिना बुने हुए और बाकी करने हैं। ये उतारा, ये भी उतारा। अब ये फंदे आठ फंदे उल्टे, और ये बिना बुने हुए उतारे आपने दोनों, फिर ये आठ फंदे उल्टे। अब ये उतारा बिना बुने हुए और ये उल्टा। अब देखिए जो हमने यहाँ पे किया था, यहाँ पे, अब एग्जैक्टली यहाँ पे वही करना है, यानी कि अब जो फंदे हमने अंदर किए थे वो बाहर करने हैं इससे। इस साइड से चार और इस साइड से चार, यहाँ भी इस साइड से चार और इस साइड से चार। अब देखिए कैसे, पहला उतारेंगे, अब ये सेकंड वाला फंदा बैक साइड से पहले बनाएंगे, फिर ये वाला फंदा बनाएंगे। अब ये फंदे बनेंगे, एक छः फंदे होंगे, दो तीन चार पाँच छः। अब यहाँ भी वही ये वाला फंदा इधर जाएगा और ये आएगा, जैसे हमने यहाँ किया था एग्जैक्टली वही कर रही हूँ। ये देखिए ये बनाया आपने और फिर ये। अब यहाँ से भी ये वाला फंदा अंदर लेना है तो बैक साइड से इसे पहले बनाएंगे, फिर इसे बनाएंगे। अब छः फंदे आपने सीधे बनाने हैं। अब ये वाला फंदा हमने अंदर करना है तो ऐसे फ्रंट से, और फिर ये वाला फंदा दूसरा, ये देखिए। अब पलट लीजिए। अब यहाँ पे एक उतरेगा, एक बनेगा, फिर ये वाला उतरेगा और छह फंदे उल्टे बनेंगे। अब ये उतरेगा, फिर सेंटर के दो फंदे उल्टे बनेंगे, ये उतरेगा, छह फंदे उल्टे बनेंगे, फिर ये वाला उतारेंगे, इसे उल्टा और ये लास्ट का फंदा। अब ऐसे ही एक एक फंदा हम बाहर करते हुए जाएंगे दोनों तरफ से। एक बार और दिखाती हूँ, फिर इसे ऐसे ही करना है। ये वाला फंदा सीधा बनेगा। अब बैक से आपने ये वाला फंदा पहले बनाना है ऐसे, फिर ये बनाना है। अब चार फंदे सीधे बनेंगे, फिर यहाँ पे ये वाला फंदा आपने पहले बनाना है और फिर ये बाद में, ये देखिए। अब सेंटर के दो फंदे सीधे बनेंगे, फिर ये वाला फंदा अंदर लाना है तो बैक से आपने ऐसे बनाना है, यहाँ से रिपीटिशन आपकी शुरू हो जाती है, ये देखेंगे। फिर चार फंदे सीधे। अब अगेन ये वाला फंदा अंदर करना है तो फ्रंट से आपने पहले इसे बनाना है, फिर इसे बनाना है और फिर ये बनेंगे, ये देखिए। अब पलट के उल्टी लाइन में वही जो उतारना है उसे उतारना है। आपने एक बनाया, ए, एक उतारा पहला, फिर एक और एक दो बनाए, ये उतारा, चार बनाए, ये उतारा, अगेन चार बनाए, फिर ये उतारा, चार बनाए उल्टे, ये उतारा, ये दो बनाए, ये लास्ट का फंदा। ये देखिए ऐसे आया है। अब ये आया है, आप कैसे करेंगे देखिए, ये उतारा, दो फंदे सीधे बनाए, अब फिर से वही ये वाला बाहर करना है तो बैक से आपने बनाना है इसे ऐसे, फिर फ्रंट से, फिर दो फंदे सीधे बनेंगे, इसे बनाना है फ्रंट से, फिर इसे। अब ये फंदे सीधे, एक दो तीन चार, फिर से बैक से बनाना है पहले ऐसे सेकंड वाला, फिर ये, और सेंटर के दो फंदे आपने सीधे बनाने देखेंगे, फिर इसे लेंगे ऐसे ऐसे। अब बैक साइड जो बता रही थी वैसे ही एग्जैक्टली बनाएंगे हम, देखेंगे अभी ऐसे आया है। अब बैक साइड में आपने इसे ऐसे करना है, तो तीन फंदे उल्टे, फिर ये उतरेगा, फिर दो फंदे उल्टे, फिर ये उतरेगा, फिर यहाँ आपके छः फंदे होंगे, फिर ये उतरेगा, फिर यहाँ पे दो फंदे होंगे, फिर ये उतरेगा, फिर यहाँ पे चार फंदे होंगे, तीन फंदे होंगे, और ये लास्ट का, ये देखिएगा ऐसे आया है अभी। अब ये उतारेंगे, इसे बनाएंगे एक दो तीन, फिर से वही बैक साइड से इस वाले फंदे को आपने ऐसे लाना है और फिर इसे बनाना है, फिर फ्रंट से इसे लाना है और इसे बनाना है। अब ये वाले फंदे सीधे आठ होंगे, देखेंगे फिर से वही ये वाला फंदा बाहर निकालना है तो इसे बैक से आपने पहले बनाना है, फिर इसे बनाना है, और फिर यहाँ से इसे फ्रंट से बैक वाले को पहले बनाएंगे, फिर इसे बनाएंगे, और फिर ये वाले फंदे सीधे। उल्टी लाइन आपको जैसे बताई, जो फंदा उतारने को बोला है वही आपने इसमें जो है उल्टी लाइन में उतारना है। तो देखिए ये आपने ये बनाया, अब यहाँ एक दो तीन चार, फिर ये दो उतारे, अगेन आठ फंदे होंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ, फिर दो उतारा, फिर ये चार होंगे, और ये लास्ट का। अब देखिए ये पूरा हो गया, कंप्लीट हो गया आपका जो है डिज़ाइन इस तरीके से। अब जो मैंने यहाँ से बोला उसी को दोबारा आपने रिपीट करते हुए जाना है। इनको ट्विस्ट करना है, ये सीधे बनेंगे चार, फिर ट्विस्ट होंगे, फिर आठ सीधे, फिर ट्विस्ट होंगे, फिर चार सीधे, और अगली उल्टी लाइन में जो उतरेगा वही उतारना है आपने। फिर नेक्स्ट लाइन में एक एक फंदा अंदर करते हुए जाएंगे। तो देखिए ये कितना खूबसूरत सा जो डिज़ाइन है आपका वो इस तरीके से बनता हुआ जाएगा। बहुत ही सुंदर है ये। जेंट्स स्वेटर में, बच्चों के में, बड़ों के में, किसी में भी डाल सकते हैं। बेसिकली लेडीज़ पे भी आप इसे डाल सकते हैं, बट जेंट्स के लिए स्वेटर के लिए बहुत सुंदर डिज़ाइन है। और जैसे आप बेडशीट्स बनाते हैं बच्चों के लिए, उसमें भी ये डिज़ाइन बहुत अच्छा बनेगा। और एक और चीज़ बता दूं, अगर ये थोड़ा सा छोटा स्क्वायर करना है या बड़ा करना है तो आपको फंदे अपने हिसाब से इसको एडजस्ट करने पड़ेंगे। मैंने यहाँ चार रखे थे, यहाँ चार रखे थे। आप चाहे तो पाँच पाँच छः छः सात सात आठ आठ, जितना बड़ा स्क्वायर चाहिए या जितना छोटा स्क्वायर चाहिए। छोटे बच्चों के लिए बना रहे होंगे तो तीन तीन फंदे भी रख सकते हैं, और बाकी इस तरीके से आपका ये बढ़ता हुआ जाएगा। तो चलिए फिर बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा सबके साथ। Thank you.